सरी शिवाय नमस्तु भी हम दोस्तों आप सभी लोग जानते हैं कि चार जून को है इस चेट महीने की मासिक शिवरात्री और प्रदोश्वरेत इसलिए दोस्तों आप लोगों को इस दिन पंडी जी दोरा बताया गया अपनी अभी की ही समर्पन कथा में गंबले में शिवलिंग वराने वाला उपाय जरूर करना चाहिए और दोस्तों बहुत सारे लोगों ने तो ये वाला उपाय करना भी शुरू कर दिया है बर बहुत सारे लोगों को उपाय समझ नहीं आया है जिस कारणवश वो अभी तक ये वाला उपाय नहीं कर पाए है तो इस वीडियो में आप लोगों को हम 4 जून जिस दिन 4 महीने की मासक शिवरात्री और प्रदोश्वरत है जो कि पंडी जी ने अपनी अभी की कथा में याँ पर बताया हुआ है तो दोस्तो इस उपाय को आपको कैसे करना है, कब करना है, कहां पर करना है और उपाय को करते समय आपको किन किन बातों का ध्यान रखना ये सारी जानकरी हम आपको इस वीडियो में देंगे और आप लोग ये बात पहले से जानते हो कि पंडी जी जो भी नया उपाय बताते हैं उस उपाय को जो भी लोग पहले करते हैं उन लोगों को इस उपाई को करने का विफल है, वो बहुत ही जल्दी मिलता है और बहुत बढ़ा होकर मिलता है इसलिए दोस्तों हम आपको इस उपाई के बारे में वापस से बता रहे हैं तो दोस्तों इस उपाई में आपको करना क्या होता है सबसे पहले वो आप एक बास समझ लो तो देखो इस उपाई में आप लोगों को मात्र एक पार्थिफ शिवलिंग बनाना होता है पार्थिफ शिवलिंग बनाना का मतलब होता है कि आप मिट्टी से ही अपने हाथों से एक छोटा सा शिवलिंग बनाओ उसे हम पार्थिफ शिवलिंग कहते हैं पर ये पार्थिफ शिवलिंग हमें कहां पर बनाना है ये उपाय हम कहां पर कर सकते हैं तो सबसे पहले आप लोग ये बात सुन लो, तो देखो इस उपाई को करने की, पंडी जी ने दो जगाहें बताई हैं, ठीक है, इस उपाई को करने की सबसे ची बात यही है, कि इस उपाई को अगर आप अपने घर में ही करना चाहते हैं, तो भी कर सकते हैं, कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है, तो देखो जो दो इस्थान है, वो दो इस्थान में से सबसे पहला जो स्थान है, वो है कोई साभी वरक्ष, मतलब कोई साभी ऐसा पेड़ जो की बढ़ा हो, जिसके नीचे बैठ कर आप लोग अपना यह वाला उपाय कर सकते हो, पाच बिल पतर वाला उ उस पौधे के नीचे उस गमले में आप लोग ये पाच भील पत्र वाला उपाय कर सकते हो पस ध्यान इस पात कर रखना है कि जिस गमले में आप लोग ये वाला उपाय करोगे उस गमले में तुलसी मैया का पौधा नहीं लगा हुआ होना चाहिए और अगर लगा हुआ है तो आप लोगों को उस गमले में ये वाला उपाई नहीं करना है फिर इसके अलावा आप लोग किसी भी और पेड़ के नीचे ये वाला उपाई कर सकते हो अब यहाँ पर प्रशन ये भी आप लोगों के निकल कर आया है कि अगर हम पेड़ के नीचे ये वाला उपाई कर रहे हैं तो हम कौन कौन से पेड़ के नीचे ये वाला उपाई कर सकते हैं तो देखो पंडी चीने ऐसे पेड़ के नाम तो नहीं बता हैं पर हम आप लोगों को बता दे जो भी पूजनी ये व्रक्ष होते हैं जैसे कि बेल पत्री का हो गया, पीपल का हो गया, या इसके अलावा शमी पत्र का हो गया, आम का हो गया, अमरूद का हो गया, जो भी व्रक्ष हैं, इनके नीचे आप लोग अपना यह वाला उपाए कर सकते हो, क्योंकि पंडी जी ने ऐसा कुछ नहीं बोला है कि आप इसी प पार्तिफ शिलिंग बनाना है, आपको एक से जादा नहीं बनाना है, उसके बाद में यह जो पार्तिफ शिलिंग की मिट्टी होगी, यह क्या हमें अलग से लेकर आना है, या जिस पेड़ के नीचे हम लोग यह वाला उपाए कर रहे हैं, या जिस गमले में हम लोग यह वा ईससी मित्टी को ऊपर उठाकर गुभर देना है एक शिवलिंग कर देना है ऐसे में बूत अब चलनर को की बिलोग बचले को कंब असे मोट कर लेका मिधलक है है क्या तो हम आपसे पहले ही बोल चुके है कि ये वाला उपाय विषिश रूप से गर की जो बड़ी माता बहने होती है उनको करना है ठीक है और गर की सभी बड़ी माता बहनों को नहीं करना नहीं है तो हो सके तो भई आप में से जो भी घर की जो बड़ी माताय भेने हो उनको ही मुख्य रूप से ये वाला उपाय करना है पर अगर किसी कारणवश घर की माताय भेने उपाय ना कर पा रही हो या वो घर में उपस्ते इतना हो तो फिर उस इस्थान पर फिर घर का कोई जो बड ये वाला उपाय करेंगे वो पेड़ हमारे घर के अंदर होना चाहिए कि घर के बाहर होना चाहिए तो देखो ऐसा कुछ भी नहीं है पेड़ चाहे आपके घर के अंदर लगा हुआ हो पेड़ चाहे आपके घर के बाहर लगा हुआ हो आप कहीं पर भी ये वाला उपाई कर सकते हो कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं अगर आपके घर के साम नहीं पेड लगा हुआ है तो भाई आप उस पेडग नहीं से ये वाला उपाई कर सकते हो पेड़ आपके घर में ही है तो आप घर में भी ये वाला उपाय कर सकते हो ठीक है और अगर पेड़ नहीं भी है तो भई गमले तो आपकी घर में होंगे ही होंगे तो गमले में आप लोग ये वाला उपाय कर सकते हो अगर गमला नहीं है तो आप किसी पेड़ की नहीं चीए से पहले तो पार्तिफ श्यूलिंग तो आप वहीं बढ़ जाकर बनाओगे ये तो आपको पता ही चल गया और एक ही पार्तिफ श्यूलिंग बनेगा इसमें अलग से कुछ भी नहीं बनेगा ठीक है उसके बाद में दोस्तों इस उपाय में जो आपको चीज की आविश्यक्ता पड़ेगी वो पड़ेगी पांच बेल पत्र की अब पांच बेल पत्र जब हमने आपको बताया तो लोगों ने ये पूछा कि अगर हमें पांच बेल पत्र ना मिले तो हम क्या करें तो देखो पांच बेल पत्र अगर आपको ना मिले तो आप क्या कर सकते हो कि भी आप कु तो भई इस वाले उपाए में आपको 5 वेल पत्र किसी रक्षासे तोड़ कर ही लाना पड़ेगा, या तो कहीं से ख़रीद कर ही लाना पड़ेगा, वह है 5 वेल पत्र अच्छी होनी चाहिए, कटी-पटी नहीं होनी चाहिए, इस बात का भी आप लोगों को ध्यान रखना है, तो ये बात आपको समझा गई कि 5 विल्पत्रों आपको लाने ही पड़ेगी, उसके बाद में दोस्तों, 2 लोटा जल, हना, अब 2 लोटा जल कहने का मतलब क्या है, कि हमें 2 लोटा में जल लाना है, तो धेखो अगर आपकी घर में, एक लोटा तो हो गई होगा, हना, अगर घर में दो लोटा नहीं होंगे तो एक लोटा होगा तो एक लोटा तो आप जल भरलो और एक कटोरी लेलो या एक कोई सा पात्र लेलो उसके अंदर जल भरलो पर भरना आपको दो पात्रों में ही जल है ना और अगर दो लोटे है तो भई दोनों लोटों में जल भरलो और दो पूजन सामगरी जो आप उपने साथ पे लेकर आना चाहते हूँ जैसे आप भगवा शिफ जी के मंदिर में घाकर पूजन एरशनी करते हो विए से आप इस फारटिफ नहीं प्विप्जन कर सकते हूँ कोई भी दिक्कत वाक्त नहीं है ठीक है इसके साथ में दोस्तो एक और शृद्ध देसी गाई का घी ड़लेगा ठीक है शृद्ध देसी गाई का घी इस्तिमाल करना है उपाय आपका अच्छा काम करेगा है न encourage घी का दीबक तयार कर के आप पहुँचत जाओ वहाँ पर जहाँ पर आप उपाय कर रहे हो चाहे घर में बैट कर आप लोग क्या करना है सबसे पहले तो पार्थिफ शिवलिंग का निर्मान करना है और शिवलिंग भी ऐसा नहीं कि बिलकुल आप मंदर जैसा शिवलिंग बनाओ आपसे जैसा शिवलिंग बनता है वैसा आप मात्र एक पार्थिफ शिवलिंग का मतलब यह होता है कि आपको मात्र शिवलिंग बनाना है जो आपको अपनी हतेली से जो है थोड़ी सी मिट्टी को ऊपर की और उठा कर बस उस शिवलिंग को इस तरीके से तयार कर देना है बिल्कुल ऐसा जमा कर शिवलिंग नहीं बनाना है आपको मात्र आसानी से जैसे आपसे शिवलिंग बनता बहुत सारे लोग पूछ रहे थे कि पहले हमें जल चड़ाना है कि बेल पत्र चड़ाना है तो पहले आपको जल चड़ाना है ठीक है और दीपक भी पहले नहीं जलाना है जलाकर रखना है ठीक है अब कब जलाना है वह हम आपको बताएंगे तो पहले आप अपनी पांच बेल बेल पत्र चड़ा दे समय आपको एक एक बेटी का नाम बोलते जाना है ना देखो हम आपको 500 बेटी का नाम बोलकर बता देते हैं आप इसे लिखलो या नोट करलो या याद करलो ठीक है तो शिव जी की पाँच बेटी का जो नाम है वो है जया विशहरा शामली बारी दौतल और देव ये शिव जी की पात्स बीटी का नाम है इन 5 बीटिओ का नाम आपको एक-एक करकी एक-एक बेल-पद्र को सब्सक्राइब काा नाम लेते जाते़ों और आपकी पास्वत बेल-पद्र चड़ जाती है उसके बाद आपको क्या करना है अब अपना वह लोटा जल निकाल लेना दो लोटा जो जल है या दो पात्रों में जो जल ले करा है उसे ले देना है अब दो पात्रों का जल है वह आपको अपने दोनों हाथों में पकड़ लेना है एक सीधे हाथ में पकड़ लेना है एक उल्टे हाथ में रखना है ना तो दोनों पात्रों को आमने सामने कर लो और आमने सामने करकर अपने पात्रों से जल गिराना शुरू करो धारा बना कर जल गिराना शुरू करो उन्हीं पांच बेल पत्र के उपर इसी पार्थिव शुरू करो और ऐसी ही धारा बना कर पूरा जो जल है वो उस बिलपत्र पर समर्पेत कर दो, जैसे ही आपका जल समर्पेत हो जाता है, अब आपको अपना दीपक जो है उसे जलाना है, ठीक है, आप चाहो तो दीपक जब अपाई शुरू कर रहे हो, तो उस समय भी जला कर रख सकते हो, कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है, तो आप अप मतलब आपको शिवलिंग की आरती उतार कर वहाँ पर रख देना है और रख कर आपको क्या करना है भगवान से वहाँ पर प्रार्थना करना है ठीक है प्रार्थना करना है उनसे विंती करना है आपकी जो भी मनुकामना हो या जो भी दुखर परेशानी हो जिसके लिए आप ल और परिशानी है वो जो है मतलब दीपक जलाने के बाद भगवान से विंती करके हाथ जोड़कर बोल देना और वहीं पर भगवान को धूग जरूर देना मतलब उनके सामने शर जरूर जुका देना ठीक है अब उसके बाद में आपको क्या करना है दोस्तों कि यह जो पांच बेल पत्र है यह पांच बेल पत्र को आपको छोड़कर नहीं आना है यह पांच बेल पत्र को उस पार्थिव शुलिंग के उपर से आपको उठाना है और उठाकर इन्हें आपको अपने घर पर लेकर आना है ठीक है इन पांच बेल पत्र के अंदर भगवाई शिब जी का अशिरवाद आ गया है और अशिरवाद आ गया है तो इन्हें आप जब अपने घर पर रखोगे तो आपके ह pronounce श्गहर, श्यान्ति भनी रहे ठीक है और दुखार परीशानी जो होगी वह दूर हो जाईगई और आगे से दुखार उसके बाद में आप लोग अपना ये वाला जो उपाय है ये कर सकते हो ठीक है तो दीपक उठा कर दीपक ठंडा हो जाए तो भई उसके बाद आप उस पार्टिफ शिलिंग का विसरजन कर सकते हो और जो बेल पत्र आप अपने घर में लेकर आए हुए हो यह बेल पत्र कम से क हम आपको ढाई महीने तक अपने घर मर रखना है ठीक है क्योंकि ढाई महीने के अंदर आपने जिस मनोगामना के लिए जिस दुखर परिशानी के लिए वाला उपाय किया होगा वो ढाई महीने के अंदर आपकी पूरी हो जाएगी यह दुखर परिशानी दूर हो जाएगी तो किसी भी शुद्ध स्थान पर रख देना, आपने भगवान जी वाले स्थान पर रख देना, किसी भी अच्छी जगा पर आप इन पांच बिल पत्र को रखना, किसी भी एक पात्र में रख सकते हो, कपड़े में बानने की आपको जरूत नहीं है, ठीक है, और जैसे ही किसी भी वहते हुए जल में आप जाकर इन पांच बिल पत्र का विसर्जन कर सकते हो, ठीक है, क्योंकि जाए दिन के बाद अपने आप ये बिल पत्र सूख जाएंगी, तो इसके बाद आप इनका विसर्जन कर देना, कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है, यहां पर ये वा वासरी शिवाइ, नमस्तो ब्याम